उसके बाद ये जो प्रोडक्ट है कुछ इस तरीके का लगता है, फोर थ्री अटैचमेंट्स के साथ आता है। एंड ये जो है टू सेटिंग्स इसके आते हैं। ये फर्स्ट वाला सेटिंग है एंड ये जो दूसरा वाला सेटिंग है। सो, एक जो सेटिंग है ये आपको थोड़ा बहुत you know suction देगा और सेकंड वाला जो सेटिंग है वो थोड़ा ज़्यादा सक्शन देगा। अगर आपके blackheads जो है ये काफ़ी ज़्यादा स्टबन है so use the second one जिसमें थोड़ा ज़्यादा सक्शन हो। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा you know कैसे मैं मतलब अपने फेस पे इसे प्लेस कर रही हूँ। एक जगह पे इसे ज़्यादा देर तक होल्ड करके मत रखना क्योंकि uh, जो सक्शन बनेगा उससे आपके जो स्किन पे मतलब थोड़ा सा रेडनेस आ सकता है। So keep moving this and जहाँ जहाँ पे मेरा प्रॉब्लमेटिक एरिया है वहाँ पे मैं मतलब दो तीन सेकेंड तक रखूँगी बाद में बट अभी तो मैं बस इसी तरीके से पूरे फेस पे इसे लगा ले रही हूँ। एंड जो सक्शन है उससे मेरे जितने भी blackheads है एक्सेस ऑयल है वो निकल जा रहा है। सो, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है यहाँ पे मतलब आप देख सकते हो कि ये इसे करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है एंड इसे हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपके जितने भी blackheads है वो निकल जाएंगे। एंड नोज़ एरिया पे जो भी प्रॉब्लमेटिक एरिया है वहाँ पे मैं कर रही हूँ। एंड अगर आपके फेस पे एक्टिव acne है तो मेक श्योर कि आप उस एक्टिव acne पे इसे ना घुमाएं because it may wound your face. तो जहाँ जहाँ पे मेरे पिंपल्स है ना वहाँ वहाँ पे मैं नहीं लगा रही हूँ बिल्कुल भी। एंड blackheads जैसे चेक करना है तो मुझे मैं ऑपोजिट डायरेक्शन में अपने फिंगर्स को घुमा रही हूँ। एंड कुछ भी अगर बम्पी एरिया दिखे तो इस, आ, मतलब फील हो तो इसका ये मतलब है कि वहाँ पे थोड़े से blackheads हो सकते हैं या सीबम प्रोडक्शन हो सकता है। तो वहाँ पे मैं थोड़े ज़्यादा टाइम के लिए रख रही हूँ, जैसे कि नोज़ एरिया एंड जो चीक एरिया है एंड ऑल्सो चिन एरिया। तो बहुत अच्छी तरीके से ये blackheads निकल जाते हैं। एंड ये जो प्रोसेस है आपको hardly you know five minutes five minutes भी नहीं, मतलब टू टू फोर मिनट्स करना है। एंड अच्छी तरीके से ये आपके जो blackheads हैं निकल जाएंगे। एंड उसके बाद बस आपको फेस को ना वाइप कर लेना है एक बारी। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो जो मेरे राइट चीक पे थोड़ा सा वुंड हो गया है क्योंकि वो पिंपल था एंड उस पर मैंने गलती से घुमा दिया। So don't do.